Hello guys, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि realme eleven X five G phone में आप लोग नोटिफिकेशन को कैसे ऑफ कर सकते हो। अगर आपके फ़ोन में जो है बहुत सारे नोटिफिकेशन आ रहा है गाइस, तो इन सब नोटिफिकेशन को जो आप लोग कैसे ऑफ कर सकते हो गाइस, और किसी भी एप्लीकेशंस का नोटिफिकेशन आप लोग कैसे ऑफ कर सकते हो, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नोटिफिकेशंस को ऑफ करने के लिए आपको सबसे पहले जो है यहाँ पर सेटिंग्स में जाना है। उसके बाद यहाँ पर से आप लोगों को नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा guys, notification and status bar का, देख सकते हैं ये वाला ऑप्शन। तो इस ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर नीचे देख सकते हैं गाइस एक ऐप नोटिफिकेशंस का एक ऑप्शन होगा और यहाँ पर नीचे आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशंस होंगे सब यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो यहाँ पर से जो आप लोग किसी भी एप्लीकेशन के नोटिफिकेशन को ऑफ कर सकते हो। तो यहाँ पर देख सकते हैं गाइस मेरे फ़ोन में जो यहाँ पर बहुत सारे नोटिफिकेशन आ रहे हैं। तो देख सकते हैं ये है गूगल प्ले स्टोर के तरफ से नोटिफिकेशन, ठीक है। तो लेकिन हम यहाँ पर से अगर गूगल प्ले स्टोर को यहाँ पर से ऑफ कर देंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं गाइस हमारा जो गूगल प्ले स्टोर का नोटिफिकेशन था वो यहाँ पर से हाइड हो गया, नोटिफिकेशन यहाँ पर शो नहीं हो रहा है, आप लोग देख सकते हो, ठीक है। ये तो गूगल प्ले सर्विसेज है। अगर हम इसको ऑन कर देंगे तो ये फिर से शो होने लग जाएगा, लेकिन यहाँ पर गाइस आप लोगों का शो नहीं होगा क्योंकि हमने इसको पहले हाइड कर दिया है। तो यहाँ पर से जो आप लोग किसी भी एप्लीकेशंस के नोटिफिकेशन को हाइड कर सकते हो, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ नहीं करना गाइस, आप लोगों को सिर्फ ये क्लॉक का देख सकते हैं ऑन है, सिर्फ यहाँ पर से इसको ऑफ कर देना है। ऑफ करते ही आपका क्लॉक क्लॉक का जो नोटिफिकेशन है वो यहाँ पर शो नहीं होगा, वो हाइड हो जाएगा, मतलब आपका जो नोटिफिकेशन है वो ऑफ हो जाएगा। तो यहाँ पर से आप लोग इस बटन को ऑन ऑफ कर दीजिए। अगर आप लोगों को ऑन करना है तो ऑन कर दीजिए, ऑफ करना है तो यहाँ पर से ऑफ कर दीजिए। तो ऐसा करके जो है आप लोग अपने Realme eleven X five G phone में नोटिफिकेशन को ऑफ कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।